नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो दोस्तों आज के सेशन में स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से मूर्धन्य व्यंजन है। तो दोस्तों आपको बताना है मूर्धन्य व्यंजन उच्चारण की दृष्टि से, ठीक है। चार ऑप्शन आपके सामने है। पहला ऑप्शन है क, दूसरे ऑप्शन में व है, तीसरे ऑप्शन में ठ और चौथे ऑप्शन में स है। क आपका होता है कंठ्य, यानी जो क वर्ग के जितने वर्ण होते हैं क ख ग घ अंग, ये कंठ वर्ण होते हैं। च वर्ग तालव्य होता है, त वर्ग दंत्य होता है और जो ट वर्ग के वर्ण होते हैं मूर्धन्य होते हैं, ठीक है। ट वर्ण के, ट वर्ग के जो वर्ण होते हैं ट ठ ड ढ ड़। स आपका दंत्य होता है। तो क्वेश्चन है पूछ रहा है यहाँ पर निम्न में से मूर्धन्य व्यंजन है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, ठ जो है आपका मूर्धन्य व्यंजन है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो दोस्तों उच्चारण के आधार पर जो वर्णों का वर्गीकरण किया गया है स्वर और व्यंजन में, इससे डायरेक्ट प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि एक लीप वर्ष, यदि एक वर्ष जो लीप वर्ष न हो का पहला दिन रविवार हो तो अंतिम दिन कौन सा होगा? दोस्तों सामान्य वर्ष में दिनों की संख्या होती है तीन सौ पैंसठ और लीप वर्ष में दिनों की संख्या तीन सौ छाछठ होती है, क्योंकि फरवरी का महीना उनतीस का होता है, जबकि सामान्य वर्ष में फरवरी का महीना अट्ठाईस दिन का होता है। तो सामान्य वर्ष के लिए जो प्रथम दिन होता है वही दिन अंतिम तिथि को भी होता है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। लेकिन लीप वर्ष में जो पहला दिन होता है, फर्स्ट जनवरी को जो दिन होता है, तो अंतिम जो तिथि होती है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, वहाँ पर एक दिन बढ़ जाता है, क्योंकि फरवरी आपका ट्वेंटी नाइन का होता है। लेकिन यहाँ पर प्रश्न में है कि यदि एक वर्ष जो लीप वर्ष न हो का पहला दिन रविवार हो तो अंतिम दिन भी रविवार ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर डी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों इसके बाद, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई थी, आपको ये बताना है। तो दोस्तों राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत और ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, ठीक है, इन दोनों ही मिशन की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी, नाइनटीन एट्टी एट में, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड और राष्ट्रीय साक्षरता मिशन। जबकि मिड डे मील योजना की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक थे, आपको ये बताना है। तो किलपैट्रिक आपके प्रयोगात्मक विधि के प्रतिपादक हैं, या कह सकते हैं उस सिद्धांत को इन्होंने विकसित किया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा एच ई आर्मस्ट्रांग।
ठीक है, सी हो जाएगा आपका राइट आंसर यहाँ पर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन है, आर्यभट्ट, कालिदास, वराहमिहिर और पाणिनि। तो पाणिनि ने अष्टाध्यायी लिखा है, आर्यभट्ट आर्यभट्ट ने आर्यभट्टियम, ठीक है, गुप्त काल से संबंधित है। कालिदास भी गुप्त काल से संबंधित है और वराहमिहिर भी आपके खगोलविद थे। लेकिन दोस्तों जो भारत का शेक्सपियर है, इस नाम से कालिदास को जाना जाता है। इन्होंने कुल सात ग्रंथ लिखे हैं, जिसमें महाकाव्य, खंड काव्य और तीन इनके नाटक हैं। कुल मिलाकर के सात इन्होंने रचनाएं करी हैं। तो भारत का शेक्सपियर कालिदास को कहा जाता है। बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, महान शब्द में त्व प्रत्यय जोड़ने से कौन सा शब्द बनेगा, आपको ये बताना है। तो प्रत्यय वे शब्दांश होते हैं जो किसी शब्द के अंत में जुड़ करके उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, और ये दो प्रकार के होते हैं, कृदंत और तद्धित। जो क्रिया के अंत में जुड़ने वाले प्रत्यय होते हैं कृदंत होते हैं, और जो संज्ञा सर्वनाम विशेषण के अंत में जुड़ने वाले प्रत्यय शब्द होते हैं उन्हें तद्धित प्रत्यय कहा जाता है। तो महान शब्द में त्व प्रत्यय जोड़ने से जो शब्द बनेगा सार्थक शब्द, वो बनेगा महत्व। ठीक है दोस्तों, कभी भी आप किसी भी शब्द से जब उपसर्ग या प्रत्यय को अलग करते हैं तो जो मूल शब्द बचना चाहिए हमेशा सार्थक बचना चाहिए। तो इससे फिर आपका उपसर्ग और प्रत्यय वाला प्रश्न कभी गलत नहीं होगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है आपका, राइट टू एजुकेशन शिक्षा का अधिकार अधिनियम एक्ट किस वर्ष से प्रभावी हुआ था? दोस्तों एक जो गलती हमेशा होती है, प्रभावी और पारित, इन दोनों में डिफरेंस होता है। तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में पारित हुआ था, ठीक है, संसद से, लेकिन इसको लागू किया गया था 2010 से, यानी प्रभावी हुआ था 2010 से। अगर पारित पूछता तो आपका आंसर होता ए। तो कभी-कभी क्या होता है एग्जाम में हमने देखा 2009, बस उसी पे टिक कर दिया, गोला करके चले आए। तो आपको ध्यान देना है इस चीज़ का। सी आपका राइट आंसर होगा इस प्रश्न में। अब अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदी शब्द किस भाषा से लिया गया है या हिंदी का शब्द किस भाषा से है? तो हिंदी जो शब्द है दोस्तों ये आपका फारसी भाषा का शब्द है।
अगला प्रश्न है, नग्न बीज वाले पौधों को कहा जाता है, यानी ऐसे बीज जो अनावृत होते हैं, ठीक है, नग्न बीज होते हैं, तो ऐसे पौधों को कहा जाता है अनावृत बीजी पौधे या अनावृत बीजी पादप। ठीक है, बी हो जाएगा राइट आंसर। अधिपादप या एपिफाइट्स भी बोलते हैं, ऐसे पौधे होते हैं जो यांत्रिक सहारे के लिए किसी अन्य पौधे पर निर्भर होते हैं, और आवृत बीजी आपका अनावृत बीजी का ठीक उल्टा होता है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला क्वेश्चन है आपका, पठनीय पद में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो संस्कृत का एक क्वेश्चन हो गया। संस्कृत में कुल 22 उपसर्ग होते हैं और प्रत्ययों की संख्या ज़्यादा होती है। प्रत्यय में उसमें कई प्रकार के होते हैं, जैसे उसमें स्त्री प्रत्यय होता है, ठीक है, तद्धित प्रत्यय होते हैं, कृदंत प्रत्यय होते हैं। इसकी चर्चा हम डिटेल में करेंगे बाद में। तो पठनीय पद में पठन या कह सकते हैं पठ धातु प्लस अनियर, ये लास्ट में लगेगा, प्रत्यय है बाद में लगेगा। पठ प्लस अनियर ये मिलके बनता है पठनीय, ठीक है, तो यहाँ पर ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, संस्कार में उपसर्ग है। देखिए दोस्तों, जब किसी शब्द में जो अंतिम वर्ण हो म हो और जुड़ने वाला क से लेकर के म तक, इन्हें हम कहते हैं स्पर्शी व्यंजन। इनकी संख्या होती है 25, ठीक है। क से लेकर के म तक कोई वर्ण आए तो जो म होता है, ये म, इसका लोप होकर के और ये बिंदी के रूप में यहाँ पर लग जाता है। संग संस्कार में उपसर्ग होगा श म के नीचे हलंत, ध्यान दीजिएगा म के नीचे हलंत होगा। कभी भी आप उपसर्ग देखेंगे तो उपसर्ग जैसे सम हो गया, ठीक है, जो उसका दूसरा वर्ण होता है ना, कई बार आपको ऐसा होता है कि हलंत वाला दिखता है और किसी में हलंत नहीं होता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर डी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला प्रश्न है, पाठ योजना निर्माण में पंचपदीय प्रणाली के प्रणेता थे हर्बर्ट, ठीक है, बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, शांत घाटी साइलेंट वैली स्थित है। तो साइलेंट वैली भारत के दक्षिण राज्य, दक्षिण में स्थित राज्य केरल में स्थित है, ठीक है, शांत घाटी केरल राज्य में स्थित है।
अगला क्वेश्चन है, पाल घाट दर्रा स्थित है। तो दर्रा ऐसे स्थान होते हैं या कह सकते हैं ऐसे पास होते हैं, रास्ता होते हैं जो पहाड़ों को के अंदर जाने का मार्ग इनके द्वारा होता है, ठीक है। तो पाल घाट दर्रा ये भी आपका केरल राज्य में ही स्थित है। वहीं पर थाल घाट और भोर घाट की बात करेंगे। इसके अलावा अन्य दर्रे भी हैं, जैसे जोजिला दर्रा हो गया, सीप किला हो गया, ठीक है, जो आपके उत्तर या उत्तर पूर्व भारत में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, थाल घाट एवं भोर घाट दर्रा स्थित है। तो थाल घाट दर्रा मुंबई को नासिक से और भोर घाट दर्रा मुंबई को पुणे से जोड़ता है और ये दोनों ही आपके महाराष्ट्र राज्य में स्थित हैं। सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस भी कह सकते हैं आप। तो विश्व पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है, 22 अप्रैल को। 5 जून को अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस मनाते हैं। 1973 से इसकी शुरुआत की गई थी। 1972 में सबसे पहला पर्यावरण शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था स्टॉकहोम में, स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में। और 1973 से हर वर्ष 5 जून को अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाते हैं और 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, बायोडायवर्सिटी दिवस। तो उन्नीस सौ बानवे में, आप तिथि याद रखिएगा, उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील का एक शहर है रियो डी जेनेरियो, यहाँ पर एक पर्यावरणीय सम्मेलन आयोजित किया गया था जिसे प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहा जाता है। प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन। इसी रियो सम्मेलन से उन्नीस सौ बानवे से U N F triple C की संकल्पना आई थी और इसी सम्मेलन से जैव विविधता की संकल्पना आई थी और इसी सम्मेलन से एजेंडा 21, एजेंडा 21 ये भी अस्तित्व में आया था, ठीक है। और इसी सम्मेलन में जैव विविधता शब्द को परिभाषित किया गया और उसके बाद फिर 22 मई को हर वर्ष जैव विविधता, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो U N F triple C हो गया, जैव विविधता हो गया, एजेंडा 21 हो गया, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन हो गया। इतनी सारी बातें हो गई उन्नीस सौ बानवे के रियो डी जेनेरियो पर्यावरण सम्मेलन से। तो इसको आप याद रखेंगे सभी चीज़ें। सी आपका हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन है, फूलों की घाटी स्थित है। एक आपका शांत घाटी केरल में हो गया, फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड राज्य में, ठीक है। वहीं पर हिमाचल प्रदेश राज्य में एक पार्क है, काफ़ी फेमस है, ग्रेट हिमालयन पार्क, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर आपका फिलहाल में बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, मूल अधिकारों की कुल संख्या है। तो जब संविधान का निर्माण किया गया था, जब उसमें मूल अधिकार जोड़े गए थे, उस समय मूल अधिकारों की संख्या सात थी, अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक, ठीक है। फिर बाद में अनुच्छेद इकतीस में संपत्ति का जो मूल अधिकार था उसे हटा दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। वर्तमान में मूल अधिकारों की कुल संख्या छः है, ठीक है, बारह से लेकर के पैंतीस तक संविधान के भाग तीन में, इसको याद रखिएगा आप। भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है। इसके बाद आपका धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और शिक्षा का अधिकार, या कह सकते हैं जो शोषण का विरुद्ध अधिकार आपका स्वतंत्रता की स्वतंत्रता का अधिकार के अंतर्गत आता है। और छठवां आपका है संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। इसी को भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान की आत्मा कहा है। तो सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगर यहीं से पूछा जाए आपसे मूल अधिकारों की संकल्पना कहाँ से ली गई थी, तो यूएसए या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका से। वहीं पर दोस्तों मूल कर्तव्यों की संख्या पहले दस थी, वर्तमान में ग्यारह है, और इसे जो है रूस के संविधान से लिया गया है, ठीक है, इसे भी आप जानते रहिए। अगला क्वेश्चन है, इनपुट डिवाइस है। तो कंप्यूटर में जो भी डेटा हम फीड करते हैं जिसके भी माध्यम से, उसे कहा जाता है इनपुट डिवाइस, और जिनके माध्यम से हमें आउटपुट डेटा प्राप्त होता है उन्हें कहा जाता है आउटपुट डिवाइस। तो स्कैनर के माध्यम से हम डेटा क्या करते हैं, स्कैन करते हैं, कंप्यूटर के लिए हम इनपुट प्रदान करते हैं, जबकि मॉनिटर और प्रिंटर आपका ये डेटा हमें प्रदान करते हैं, ठीक है। ये दोनों आउटपुट डिवाइस हैं, जबकि स्कैनर हो गया, कीबोर्ड हो गया, ये सभी आपके इनपुट डिवाइस हैं। सी हो गया राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, मिश्रित या मिक्स्ड ग्लैंड है। तो दोस्तों शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि पूछा जाए थायराइड ग्रंथि, ठीक है। और अगर शरीर की एकमात्र मिश्रित मिक्स्ड ग्लैंड का नाम पूछा जाए तो अग्नाशय, पैंक्रियाज।
अंतःस्रावी ग्रंथियों से हार्मोन स्रावित होता है, जबकि बहिर्स्रावी ग्रंथियों से एंजाइम का स्रावण होता है और अग्नाशय से हार्मोन और एंजाइम दोनों का ही स्रावण होता है। पेप्सिन नामक, ठीक है, एंजाइम का भी स्रावण होता है और इंसुलिन नामक हार्मोन का भी स्रावण होता है। इसी इंसुलिन नामक हार्मोन से रक्त में ग्लूकोज की मात्रा का नियंत्रण होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, क्लोरोफिल का आवश्यक तत्व है। तो क्लोरोफिल पौधों के प्रकाश संश्लेषण में के लिए उपयोगी होता है, मतलब आवश्यक तत्व होता है। और क्लोरोफिल के लिए आवश्यक तत्व है मैग्नीशियम। सी हो जाएगा राइट आंसर। वहीं पर पोटेशियम जो है आपका हृदय के स्पंदन के लिए आवश्यक तत्व होता है, इसको भी आप जानते रहिए। कैल्शियम, फास्फोरस ये आपकी हड्डियों के निर्माण में उपयोगी होते हैं। अगला क्वेश्चन है, धन के निष्कासन का सिद्धांत दिया था। दोस्तों, जब भारत में अंग्रेजी हुकूमत थी, अंग्रेजी शासन था, उस समय की बात है। पहले ये क्या करते थे, यहाँ से कच्चा माल ले जाते थे, यूरोप में निर्माण करते थे, वहाँ से फिर जो माल तैयार होता था भारत में बेचते थे। फिर बाद में धीरे धीरे उनकी नीति में परिवर्तन हुआ, अंग्रेजों की नीति में। वो भी क्या करने लगे, भारत में ही निर्माण करने लगे और भारत में ही उसकी खपत करने लगे, लेकिन जो प्रॉफिट का अधिकांश हिस्सा अपने देश में लेकर के चले जाते थे। इस चीज़ को सबसे पहले उजागर किया था दादा भाई नौरोजी जी ने। इन्हें grand old man of India या भारत के वयोवृद्ध पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। तो धन के निष्कासन का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी के द्वारा सर्वप्रथम दिया गया था। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी बने थे ये। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा A is the right answer. Gopal Krishna Gokhale को गांधी जी का राजनीतिक गुरु कहा जाता है। बाल गंगाधर तिलक, इनको ये भारतीय अशांति के जनक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप स्थित है, आपको ये बताना है। दोस्तों, जब तिब्बत से बहते हुए जब भारत में ब्रह्मपुत्र नदी का प्रवेश होता है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, ये आपका असम हो गया। तो अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने के बाद इनका नाम हो जाता है दिहांग नदी और तिब्बत में इन्हें कहते हैं सांगपो नदी। फिर जब ये दिहांग और लोहित अरुणाचल प्रदेश में बहने वाली दो नदियाँ, ये दोनों नदियाँ मिल करके जब असम राज्य में प्रवेश करती हैं तो इनका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र नदी। फिर इसी ब्रह्मपुत्र नदी से बीच में एक जगह पे द्वीप का निर्माण होता है। ऐसे ये नदी हो गया, नदी के दो भाग इस तरह बट के यहाँ पे बीच में द्वीप बन गया। तो केबुल लामजाओ, नहीं गलत हो गया, माजुली नदी द्वीप। केजुल लामजाओ ये दूसरी चीज़ है जो तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है मणिपुर के लोकटक झील में, ठीक है, उसकी भी चर्चा करेंगे आगे। तो माजुली नदी द्वीप है जो भारत में ब्रह्मपुत्र नदी पर असम राज्य में स्थित है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माना जाता है। तो बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, टाइगर स्टेट है। तो दोस्तों भारत में कुल 31 टाइगर रिजर्व हैं, ठीक है, और 1975 से इनके रिजर्व का काम किया जा रहा है, इनको संरक्षित किया जा रहा है। अभी हाल ही में जो टाइगर की गणना की गई थी, मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक टाइगर पाए गए थे 526, वहीं पर कर्नाटक राज्य में 524। मध्य प्रदेश राज्य को टाइगर स्टेट कहा जाता है, ठीक है। सर्वाधिक टाइगरों की संख्या वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य में है। सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। जैव विविधता दोस्तों ऐसे स्थल होते हैं जहाँ पर प्रजातियों की एक ही प्रजाति या फिर भिन्न भिन्न प्रजातियों की पौधे, वनस्पतियों और जंतुओं की विभिन्न प्रजातियां पाई जाती हैं। तो ऐसे जो क्षेत्र होते हैं जैव विविधता वाले क्षेत्र होते हैं। भारत में सर्वाधिक जैव विविधता पश्चिमी घाट क्षेत्र में पाई जाती है। पश्चिमी घाट क्षेत्र में आपका महाराष्ट्र से लेकर के पूरा केरल तक ये, ठीक है, ये पूरा जो तट है, केरल का जो तट है उसे मालाबार तट भी कहा जाता है, तमिलनाडु के तट को कोरोमंडल तट भी कहा जाता है, महाराष्ट्र के तट को सह्याद्री या कह सकते हैं कोंकण तट भी कहते हैं। पूरा गोवा तक का जो हिस्सा है, आगे मंगलोर तक चला गया है, ठीक है। तो ये जो हिस्सा आपका है पश्चिमी घाट कहलाता है ये हिस्सा। तो इसी पश्चिमी घाट में भारत में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। बी हो जाएगा राइट आंसर। नीलगिरी जो क्षेत्र है दोस्तों आपका, ये यहाँ पर नीलगिरी क्षेत्र है, मतलब कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु तीनों ही राज्यों में इसका विस्तार पाया जाता है। इसकी भी चर्चा करेंगे आगे। अगला क्वेश्चन है, संसद के संयुक्त अधिवेशन यानी लोकसभा राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, संसद के संयुक्त अधिवेशन को आहूत या उनको बुलाने का जो कार्य होता है माननीय राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, लेकिन जो उसकी अध्यक्षता है लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। ठीक है, दोनों क्वेश्चन को आप ध्यान रखिएगा। अगर यहीं पे होता आहूत तो आपका आंसर होता राष्ट्रपति, अध्यक्षता है तो लोकसभा अध्यक्ष हो जाएगा आंसर।
अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली नियमित जनगणना कब हुई थी? अगर आपसे ऐसे पूछा जाता कि भारत में पहली जनगणना कब कराई गई थी तो आपका आंसर होता अठारह सौ बहत्तर में, लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। लेकिन अगर पहली नियमित जनगणना की बात की जाए तो अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में भारत में पहली नियमित जनगणना हुई थी। उसी के बाद से हर दस वर्ष पे जनगणना कराई जाती है लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। ठीक है, तो बी हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर। आप लोगों को दोस्तों कमेंट करके मुझे बताना है, आप लोग गिन के जोड़ लीजिए यहीं से इक्यासी से, ठीक है, कि जो 2021 की जनगणना होगी ये कौन सी जनगणना होगी, कौन सी क्रम की, और स्वतंत्र भारत की कौन सी क्रम की जनगणना होगी। आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे इस प्रश्न का आंसर। अगला प्रश्न है, भारतीय अशांति के जनक कहे जाते हैं। तो ये प्रश्न मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, एक ब्रिटिशर्स के द्वारा इनको कहा गया था ये चीज़। बाद में ये उसके ऊपर मुकदमा करने के लिए लंदन चले गए थे। उसी समय होम रूल लीग आंदोलन शुरू किया गया था। बाद में फिर वो आंदोलन भी एक तरह से ठंडा पड़ गया था इनके लंदन चले जाने के पश्चात। ठीक है, तो आत्म स्वाभिमान की लड़ाई लड़ी जा रही थी दोस्तों भारतीयों के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, एक निबल में कितने बीट्स होते हैं या फिर एक निबल कितने बीट्स के बराबर होता है? एक निबल जो होता है फोर बीट्स के बराबर होता है, जबकि एट बीट्स से बनता है बाइट, और one zero two four byte मिलके बनता है वन किलो बाइट, और इसी तरह से one zero two four kilo byte मिलकर के बनता है मेगाबाइट्स, और इसी तरह से one zero two four megabytes मिल करके बनते हैं गीगाबाइट। ठीक है, इसी तरह से आगे टेराबाइट्स। तो यहाँ पर आपका फिलहाल में आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, विश्व का एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, कहाँ पर स्थित है? येलोस्टोन जो है अमेरिका में एक स्थित राष्ट्रीय पार्क है, या कह सकते हैं विश्व का सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क येलोस्टोन अमेरिका में स्थित है। तो केबुल लामजाओ भारत के मणिपुर राज्य में लोकटक झील, ठीक है, लोकटक झील में विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ स्थित है। बी हो जाएगा आपका राइट आंसर, मणिपुर राज्य में भारत के। तो दोस्तों ये हो गया तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट समाप्त यहीं पे होता है। इसी तरह से अगले वीडियो में फिर से महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आपसे मिलेंगे। और आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लीजिएगा। ऑल notification को ऑन, ऑन कर लेंगे तो आपको लेटेस्ट अपलोड जो वीडियो होगी उसको notification सबसे पहले मिलती रहेगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होता है, आप वहां से जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much friends.